हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम लोग एस एच TUTORIALS में loop analysis graph theory में कैसे यूज़ करते हैं उसको स्टडी करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं loop analysis in graph theory. तो सर्किट थ्योरी का अगला टॉपिक है loop analysis in graph theory. तो पहले सबसे समझ लेते हैं कि इसकी एनालिसिस, loop analysis करने के लिए कौन-कौन से स्टेप्स हमको फॉलो करने हैं। तो पहला स्टेप तो ये है कि आपको जो गिवन नेटवर्क है उसको रीड्रॉ कर लीजिए, फिर उसका graph बना लीजिए सेकेंड स्टेप में। थर्ड स्टेप में आपको एक प्रॉपर ट्री सेलेक्ट करना है। फोर्थ स्टेप में fundamental loop सेलेक्ट करना है। fundamental loop के ऊपर हमने एक अलग वीडियो बनाया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है तो उसको ज़रूर देख लीजिए। तो fundamental loop बनाने के बाद हमें KVL इक्वेशंस लिखनी है। KVL equation जब आ जाएगी उसको matrix form में लिखना है और ये आपका आ गया KVL B into V is equal to zero. Last step में हम लोग को loop current I one, I two, I three वगैरह वगैरह एज्यूम करना है और ब्रांच करंट को हम J one, J two, J three से इंडिकेट करेंगे। तो हमारा J की वैल्यू क्या होगी, B ट्रांसपोज इंटू I. ठीक है, B ट्रांसपोज, B की मैट्रिक्स जो है उसकी हम ट्रांसपोज लेंगे इंटू I. I क्या चीज़ है, I one, I two, I three. J क्या चीज़ है, ब्रांच करंट। ठीक, इसी का हम यूज़ करेंगे, स्टेप बाय स्टेप करते जाएँगे और बहुत आसानी से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। एग्जाम्पल आपके सामने है, इसमें लिख रहा है कि write the matrix loop equation for the given network. ये एक नेटवर्क आपको दे रहा है और कह रहा है कि इसकी loop इक्वेशन लिखिए। तो ये सर्किट पहले से बना हुआ है। अब हमारा सेकेंड स्टेप है जो है वो है इसका हम graph बना लें। तो आप देख पा रहे हैं कि राइट हैंड साइड में इसका एक graph बना लिया है जिसमें नोड मेंशन है येलो कलर वाले एक सर्किल में वन, टू, थ्री एंड फोर। एक नोड यहाँ पे एज्यूम करी है, एक नोड ये एज्यूम है, एक नोड ये एज्यूम की हुई है और एक नोड ये एज्यूम की है। तो ये नोड नंबर वन है, ये नोड नंबर टू है, ये नोड नंबर थ्री है, ये नोड नंबर फोर है और इसका graph हमने यहाँ पे बना दिया है।
ठीक, तो अब आप देख पा रहे हैं कि फोर नोड हैं और फाइव ब्रांचेस हैं। अब इसी graph से हमें fundamental loop बनाना है, यानी tree बनाना है। तो पहले हम tree बना एज्यूम कर लेंगे। जो भी आप tree एज्यूम करना चाहें वो tree एज्यूम कर सकते हैं। तो tree में क्या होता है, सारे नोड्स आपस में कनेक्ट होते हैं और वहाँ से लिंक, हम लिंक बना लेते हैं। लिंक क्या चीज़ होती है, जो डैश लाइन से आपको दिख रही है, ठीक है। तो अब ये जो loop बना तो ये बना fundamental loop. इसमें डायरेक्शन एज्यूम कर ली करंट की क्लॉकवाइज। ये ये किसी भी कोई भी डायरेक्शन आप एज्यूम कर सकते हैं क्या, मगर ध्यान ये रखना है कि लिंक की जो डायरेक्शन है उसी डायरेक्शन में आपको करंट की डायरेक्शन एज्यूम करना है। तो loop नंबर वन में देखिए कि हमने मैश करंट, मैश करंट यानी loop current I M one माना है और इसकी डायरेक्शन जो है वही डायरेक्शन है जो लिंक की है। लिंक जो है वो डैश लाइन से आपको दिखाया है। इसी तरह से मैश नंबर टू में हमने करंट एज्यूम की I am to और इसमें डायरेक्शन देखिए लिंक नंबर थ्री के डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रही है। तो अब ये हमारा बन गया fundamental, fundamental loop. अब KVL अप्लाई करेंगे तो पहले सबसे बी की मैट्रिक्स लिखेंगे। दो loop हैं तो देखिए one and second, first and second loop लिखा, ट्विक्स और लिंक अलग अलग लिख लिया। ट्विक्स हमारी कौन कौन सी हैं, टू नंबर की है, फाइव नंबर की, फोर नंबर की है। तो ट्विक्स आ गई टू फाइव फोर। लिंक कौन सी है जो डैश लाइन से है, यानी वन और थ्री, तो वन और थ्री। अब इसकी loop नंबर वन में देखिए, loop नंबर वन में कौन कौन सी ट्विग है, twig number two, twig number five. तो आपने ट्विग नंबर वन और ट्विग नंबर फाइव पे वन वन लिख दिया। फोर नंबर की ट्विग इसमें नहीं है तो वहां पे जीरो लिख दिया, ठीक है। लिंक कौन कौन सा है, link number one, link number one ये लिख दिया, वन थ्री नंबर लिंक इस मैश में नहीं है तो वहां पे जीरो लिख दिया। अब आइए सेकंड मैश में, सेकंड मैश में क्या है, ट्विग नंबर टू इसमें नहीं है तो देखिए जीरो लिख दिया। कौन कौन सी ट्विग है, फोर और फाइव, तो फोर और फाइव और फोर लिख दिया। और लिंक कौन सी है, थ्री नंबर की है, तो ये थ्री नंबर की लिंक लिख दी और टू नंबर की लिंक ज़ीरो हो गई। अब इसको सीधे सीधे लिख लिया वन टू थ्री फोर फाइव, ये मैट्रिक्स आ गई बी है, ठीक, बी की मैट्रिक्स आ गई। अब इसका ट्रांसपोज ले लिया, तो आपको पता है ट्रांसपोज में क्या होता है, रो को कॉलम को, कॉलम को रो में चेंज करते हैं, तो ये आपका ट्रांसपोज वाली मैट्रिक्स आ गई।
ये मैट्रिक्स आ गई ट्रांसपोज की। करंट कौन से एज्यूम किए हैं? मैश नंबर वन में I am one और मैश नंबर टू में I am to, तो ये करंट की मैट्रिक्स आ गई। ये किसके बराबर है? ब्रांच करंट के। तो ब्रांच करंट कितनी है? फाइव है, तो ये वाली मैट्रिक्स आ गई ब्रांच करंट की। अब आप इसको एक्सपेंड कर दीजिए तो ब्रांच करंट जो है वो मैश करंट के टर्म्स में आ जाएगी। तो जब आपने इसको एक्सपेंड किया तो देखिए ये वैल्यू आई, ये वैल्यू आई I B one is equal to I M one. ये आपको मैट्रिक्स तो पता ही है सॉल्व करना। आई बी वन की वैल्यू क्या होगी? I M one, I am to तो ज़ीरो हो जाएगा जब इस ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे ये हमने ब्रांच करंट निकाल ली मैश करंट के टर्म्स में। अब आइए देखिए वोल्टेज की मैट्रिक्स लिखना है तो वोल्टेज हमारा देखिए आप किस किस ब्रांच में वोल्टेज है, तो ब्रांच नंबर वन में वोल्टेज है और वोल्टेज सोर्स है और ब्रांच नंबर थ्री में वोल्टेज सोर्स है। तो हम कहेंगे V B one, V B one is equal to twenty volt और V B three is equal to thirty volt. V B two की यानी ब्रांच नंबर टू में, ब्रांच नंबर टू में वोल्टेज क्या होगा? ब्रांच नंबर टू में जो करंट है और जो रेजिस्टेंस है उनका multiplication according to Ohm's law. तो आई ब्रांच नंबर टू में करंट क्या है बच्चों? आई बी टू है और आई बी टू यहाँ से आप देखिए किसके बराबर है? I am one के। तो यहाँ पे लिख दिया I am one into resistance की वैल्यू ट्वेंटी फोर दे रहा है। फोर्थ, फोर्थ वी बी फोर में कौन सा वोल्टेज ड्रॉप होगा? Branch current I B four और रेजिस्टेंस आर थ्री। तो आई बी फोर किसके बराबर है? I am to के बराबर है। तो I am to की वैल्यू रख दी और रेजिस्टेंस की वैल्यू पुट कर दी एट। वी बी फाइव यानी ब्रांच नंबर फाइव में वोल्टेज क्या होगा? ब्रांच नंबर फाइव में current I B five into R two. I B five किसके बराबर है? I M one plus I am to. तो और रेजिस्टेंस क्या है? ट्वेल्व। तो आपने इसको मल्टीप्लाई कर दिया twelve I M one I am two. Clear. अब आइए बी और एफ को मल्टीप्लाई की, इक्वेट कीजिए ज़ीरो के, यही हमारा ओम्स लॉ है। तो आपने क्या किया, बी की वैल्यू यहाँ पुट कर दी। देखिए यहाँ बी का, बी की वैल्यू ये वाली जो हमने मैट्रिक्स लिखी थी, ये मैट्रिक्स लिखी थी, इसको यहाँ पे पुट कर दिया। वन वन सब पूरी पुट कर दी। कितने वोल्टेज सोर्स हैं? पांच वोल्टेज सोर्स, पांच वोल्टेज ड्रॉप हैं। V B one, V B two, V B three, V B four, V B five is equal to zero. बस यहाँ पे आपको ये पॉइंट ध्यान देना है कि जिस ब्रांच में सोर्स है, वोल्टेज सोर्स है, उसका, उसमें आपको क्या करना है, साइन को चेंज करना है। तो ये देखिए यहाँ पे ब्रांच नंबर वन में sign change V B one में है और वी बी वन और वी बी थ्री की साइन हमने चेंज कर दी है, निगेटिव हो गए, इज इक्वल टू ज़ीरो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक। अब V B one, V B two, V B five ये वाली पुट कर दी, स्टेप फाइव में से जो वैल्यू आई है वो पुट कर दीजिए। तो देखिए आपने जब वैल्यू पुट की तो एक ये इक्वेशन बनी, इसको सिंप्लीफाई किया तो इक्वेशन वन बन गई, फिर जो पुट किया तो ये वाली इक्वेशन बन गई। V B one V B two की वैल्यू हम यहाँ निकाल चुके हैं। यहाँ पे आप देखिए ये स्टेप फाइव में ये सारी वैल्यूज़ दे रहा है, यहाँ कैलकुलेट कर चुके हैं आप, ये वैल्यू आप इसमें पुट कर दीजिए यहाँ पे इसमें, और इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए। तो अब आप देखिए इक्वेशन वन और इक्वेशन टू में दो इक्वेशन आपको मिल गई और दो अननोन है, तो बहुत सिंप्लीफाई, बहुत आसानी से आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं। तो I am one की वैल्यू पॉइंट ज़ीरो सेवन आ गई और I am to की वन पॉइंट फोर सिक्स आ गई। बस जब आपके पास I am one की वैल्यू आ गई, I am to की वैल्यू आ गई, तो अब आप ब्रांच करंट लिख सकते हैं। ब्रांच करंट क्या चीज़ है, यहाँ पे देखिए कि I B one is equal to I M one, तो आई बी वन की वैल्यू क्या होगी, जो I am one की यानी पॉइंट ज़ीरो सेवन। तो ये सारी यहाँ पे आपके पास ब्रांच करंट आ गई। अब जब आपके पास सारी ब्रांच करंट आ गई तो आप जो है वो ब्रांच वोल्टेज भी लिख सकते हैं। वी बी वन ट्वेंटी वोल्ट तो दे ही रहा है। वी बी टू क्या चीज़ है, अब आप देखिए V B two, V B two है I M one into twenty four. तो अब आपने I am one की जगह, I am one की जगह twenty four, one point four six, I M one की जगह point zero seven into twenty four, तो ये ब्रांच वोल्टेजेस आ गई। तो इस तरह से आप सारी ब्रांच वोल्टेजेस कैलकुलेट कर सकते हैं यहाँ पे स्टेप फाइव में जो दे रहा है। बस यही आपको वैल्यूज़ निकालना है। ब्रांच वोल्टेजेस आ गई, ब्रांच करंट आ गई, मेश करंट आ गया, आपके पास सारा आंसर आ गया। तो बहुत सिंपल है बच्चों, इसको एक बार ज़रूर हाथ से करिएगा। बस ये ध्यान रखिएगा जिस ब्रांच में वोल्टेजेस हैं उनके साइन को आपको रिवर्स कर देना है, प्लस से माइनस, माइनस से प्लस। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। प्लीज़ हमारी हेल्प करिए वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स को पूरा करने के लिए। कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम आपके सारे पॉइंट्स, सारे डाउट क्लियर करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, take care of yourself.